हेलो स्टूडेंट्स, आज हम रीड करेंगे DAV CLASS 8 की इंग्लिश लिटरेचर की बुक से लेसन 6, इसका नाम है the luncheon, written by Somerset Maugham. ये बच्चों एक ऐसा ह्यूमरस वर्क है कि जिसको पढ़ने में बहुत ही इंटरेस्ट और एक्साइटमेंट फील होता है और इसमें काफ़ी ट्विस्टिंग कह सकते हैं, इसमें ट्विस्ट बहुत ज़्यादा हैं और बहुत ही एंटरटेनिंग है ये। इसमें जो करेक्टर है वो, अ, अपने मतलब एक कह सकते हैं हम अपना एक एक्सपीरियंस शेयर कर रहा है यहाँ पे कि वो एक राइटर है और वो उसका एक फ़ैन है, एक फीमेल फ़ैन है जो उससे मिलती है और जब मिलती है तो बहुत ही ज़्यादा फ़नी एक एक्टिविटी होती है जो लास्ट तक हमें जो है इस वर्क के साथ हमें जोड़े रखती है और हम हमें एक ऐसा फील करवाती है कि आगे क्या होगा, कुछ सस्पेंस वहाँ पे क्रिएट करके रखती है। तो आइए रीड करते हैं और समझते हैं कि स्टोरी में आगे क्या होता है। तो करते हैं शुरू। I caught the sight of her at the play and in answer to her beckoning. इसमें राइटर जो इस वर्क का है वो कहता है कि I caught sight of her at the play, मेरी नज़र उस प्ले में, यानी कि कोई प्ले होने जा रहा था वहाँ पे उस पर पड़ी, उस लेडी पर। And in answer to her beckoning, और उसका जो बैकनिंग मीन्स यहाँ पे हाई हेलो से है, यानी कि signalling by a movement of hand और हेड हैंड, यानी कि सिर या हाथ हिलाकर कुछ मतलब उसकी तरफ उसने हाई हेलो की तो उसने उसका आंसर दिया राइटर ने। I went over during the interval and sat down beside her, और मैं इंटरवल होने पे उसके पास गया और उसके पास बैठ गया। It was long since I had seen her and if someone had not mention her name I hardly think I would have recognized her. तो यहाँ पे राइटर कहता है, तो यहाँ पे राइटर कहता है कि काफ़ी टाइम बीत गया था, I have it was long, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था, since I had last seen her, जब से मैंने उसे देखा था, यानी कि इसको मिले बहुत ज़्यादा टाइम बीत चुका था। And if someone had not mention her name, अगर वहाँ पे प्ले में उसका नाम नहीं बुलाया होता, यानी कि उसका नाम नहीं लिया होता, I hardly think I would have recognized her, तो मुझे शायद ही लगता है कि मैं उसे पहचान पाता, यानी कि उसका नाम लेने से ही मुझे पहचान में आई, अदरवाइज वो इतनी बदल चुकी थी कि मेरे को आवाज़ ही नहीं पहचान में उसकी आ रही थी, मतलब वो पहचान में ही नहीं आ रही थी। She addressed me brightly, उसने बड़ी मतलब ब्राइटली, बड़ी शानदार तरीके से वो मुझसे मिली। Well It is many years since we first met. हम जब पहली बार मिले तो उस बात को काफ़ी साल हो गए हैं, हमने बातचीत शुरू की दोबारा से। How time does fly, time कितनी जल्दी जो बदल जाता है। फ्लाई मीन्स यहाँ पे चेंज हो जाता है टाइम बड़ी जल्दी से, वो यहाँ पे कहना चाह रहा है। We are none of us getting any younger, अब हम यंगर भी नहीं रहे, यानी कि जवान भी नहीं रहे, बच्चे भी नहीं रहे। Do you remember the first time I saw you, क्या तुम्हें याद है कि हम पहल, मैंने तुम्हें पहली बार कब देखा था। You asked me to luncheon, आप तुमने मुझे लंच के लिए बुलाया था। Did I remember, तो वो मन में मन सोच रहा है कि क्या मुझे याद है। यानी कि फ्रेंड्स यहाँ पे जो राइटर है इसके साथ कुछ ना कुछ फर्स्ट टाइम की मीटिंग में उस लेडी के साथ कुछ ऐसा हुआ था जो उसको इतने सालों बाद भी एकदम से वो रिमाइंड हो गया है, वो याद हो गया है, याद आ गया है कि क्या हुआ था ऐसा, जिससे उसको एकदम से उसका नाम लेते ही वो लेडी वो पहचान गया और उसकी फर्स्ट मीटिंग भी उसको याद आ गई कि क्या क्या वहाँ पे हुआ था। तो कुछ ना कुछ ऐसा हुआ था जो उसको सारी ज़िंदगी याद था। तो अभी आगे डिस्कस करेगा तो यहाँ पे क्या हुआ था, तो हम रीड करेंगे। It was twenty years ago, अब देखो कितना टाइम पुरानी बात कर रहा है यहाँ पे, बीस साल पहले की बात है। I was living in Paris, मैं पेरिस में रहता था। I had a tiny apartment in the Latin Quarter overlooking a cemetery and I was earning barely enough money to keep my body and soul together. तो मैं एक छोटे से अपार्टमेंट में रहता था, टीनी अपार्टमेंट में, जो लेटिन क्वार्टर था, और सिमेट्री, सिमेट्री यहाँ पे होता है कोई कब्र, कोई यहाँ कह सकते हैं कब्रिस्तान, तो उस जगह पे वो नज़र मतलब उसके पास ही था वो, तो वहाँ से वो दिखाई देता था उसको अपार्टमेंट से उसके जहाँ पे वो रहता था, यानी कि बिल्कुल सस्ती जगह पे रहता था जहाँ पे मतलब कोई नहीं रहना चाहता था, बिल्कुल सस्ती मिल गई थी वो जगह, वहाँ पे वो रहता था, क्योंकि उस टाइम उसका फाइनेंशियल मतलब वो इतना वो नहीं था, स्ट्रॉन्ग नहीं था, मतलब फाइनेंशियल प्रॉब्लम में वो घिरा हुआ था। तो यहाँ पे वो अपनी उस टाइम की वो स्थिति बता रहा है। और I was earning barely enough money, मुश्किल से इतना ही पैसा कमा पाता था, to keep body and soul together, ये एक इडियम है। Body and soul together means यहाँ पे कह सकते हैं हैंड टू माउथ उसका चलता था, यानी कि बहुत ही कम इनकम थी जिससे उसका गुजारा ही बड़ी मुश्किल से चल पा रहा था। She had read a book of mine, अब वो उस लेडी के बारे में बता रहा है जो अब यहाँ मिली है उसको। तो वो लेडी जो है उसको उसने उसकी बुक पढ़ी थी। यहाँ पे राइटर जो है अपनी बुक के बारे में बात कर रहा है कि उसने कोई बुक लिखी थी, तो उस लेडी जो थी उसने मेरी बुक पढ़ी थी and had written to me about it, और मुझे इसके बारे में लिखा था। उसने उसको लेटर लिखा और उसमें उसकी बुक का डिस्कस किया, उसने उसके बारे में बुक के बारे में बताया उस लेडी ने।
I answered thanking her और मैंने उसके क्वेश्चंस का, उसके लेटर का रिप्लाई किया, उसको thank करते हुए। And presently I received from her another letter saying that she was passing through Paris and I and would like to have a chat with me. तो उसका दूसरा मेरे को एक लेटर मिला उसके रिप्लाई में कि वो पेरिस से गुजर रही थी, यानी कि पेरिस में से होके जा रही थी कहीं पे, और मुझसे वो बात करना चाहती थी, चैट करना चाहती थी। But her time was limited, और वो इतनी बिजी थी कि उसके पास टाइम बड़ा लिमिटेड था, बड़ा कम था। And the only free moment she had was on the following Thursday, और उसके पास सिर्फ इतना ही टाइम फ्री था कि वो अगले आने वाले थर्सडे को वो वो वहाँ पे उसके लिए अवेलेबल हो सकती थी। She was spending the morning at the Luxembourg and would I give her a little luncheon at Feuillot's afterwards. तो वो अपनी मॉर्निंग की जो डे था उस थर्सडे को वो लग्जमबर्ग में गुजारना चाह रही थी, और would I give her a little luncheon at Feuillot's afterwards, और उसके बाद वो फोयट में उससे लंच करने के लिए कहती है कि क्या मैं आपके साथ फोयट में इसके बाद लंच कर सकती हूँ, क्योंकि मॉर्निंग में तो मैं बिज़ी हूँ। अब वो जो था राइटर, वो उसने लंचन के बारे में सुन रखा था, सॉरी इस रेस्टोरेंट के बारे में, फोयट के बारे में सुन रखा था। Feuillot's is a restaurant at which the French senators eat and it was so far beyond my means. Feuillot जो है वो ऐसा रेस्टोरेंट था, बहुत ही ज़्यादा महंगा रेस्टोरेंट था, जहाँ पे मेंबर ऑफ सेनेट, जो सेनेटर्स थे, यानी कि उस वहाँ के फ्रांस के फ्रांस के फ्रेंच जो कंट्री है वहाँ के जो पार्लियामेंट के मेंबर्स थे, वहाँ के पार्लियामेंट के मेंबर को सीनेटर बोला जाता है, बड़े बड़े लीडर्स को, नेताओं को, मिनिस्टर्स को। तो वो जो है वहाँ पे खाया करते थे उस रेस्टोरेंट में, बहुत ही महंगा था। और it was far beyond my means. Means means यहाँ पे अर्निंग की बात हो रही है, यहाँ पे पैसों की बात हो रही है कि मेरे इनकम से ये बहुत ऊपर की बात थी इस रेस्टोरेंट में खाना खाना। तो उसने मेरे को वहीं पे खाना खाने के लिए आ, कह सकते हैं कि रिक्वेस्ट की लंच करने की। That I had never even thought of going there, और यहाँ तक कि मैं वहाँ पर जाने में अकेले सोच भी नहीं सकता था, पहले मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि वहाँ पे जाकर कभी खाऊं। बट I was flattered, लेकिन उसकी बातों से मैं फ्लैटर्ड महसूस करने लगा, बहुत ज़्यादा हवा में महसूस करने लगा अपने आप को कि बहुत ज़्यादा मतलब उसने मेरे को कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा हवा में उठा दिया अपनी बातों से, और मैं फ्लैटर्ड महसूस करके खुश हो गया। And I was too young to have learn to say no to a woman, और उस टाइम मैं इतना यंग था, इतना कह सकते हैं जवान आ, कह सकते हैं आ, ऐसा एज में था कि मैं एक वुमन को उसकी रिक्वेस्ट के लिए मना भी नहीं कर, कर सकता था। हालांकि मेरी जेब में इतने पैसे नहीं थे कि मैं उसको वहाँ पे लंच करा सकूँ। I had eighty francs to last me the rest of the month, बचे हुए महीने के लिए मेरे पास एटी फ्रैंक्स बचे हुए थे। And a modest luncheon should not cost more than fifteen.
और मेरा आइडिया था कि वहाँ पे मोडेस्ट, मोडेस्ट मतलब ठीक ठाक, ना ज़्यादा महंगा ना ज़्यादा सस्ता, तो मोडेस्ट सा लंच अगर भी क-, वहाँ पे कर लेंगे तो मैंने आइडिया लगा रखा था कि वो ज़्यादा से ज़्यादा मतलब 15 फ्रैंक से ज़्यादा नहीं होगा, होना नहीं चाहिए, मतलब ऐसा सोच रहा था वो, ऐसा होना नहीं चाहिए 15 फ्रैंक से ज़्यादा हो उसकी कॉस्ट, एक मोडेस्ट सा ले लेंगे जिसमें मतलब ज़्यादा, अ, कॉस्टली चीज़ें नहीं होंगी। तो अब 80 फ्रैंक्स उस पर बचे हुए हैं, तो आइडिया लगा रहा था शायद मेरा काम चल जाए। If I cut out coffee for the next 2 weeks I could manage well enough. अब उसको वो खर्चने के लिए भी अपना, अ, मंथली बैलेंस जो है, मतलब बजट जो है उसको मैनेज करना पड़ रहा था। अब वो कह रहा था कि मैं नेक्स्ट 2 वीक्स के लिए अपनी कॉफ़ी पीना को पोस्टपोन कर देता हूँ, अपना एक्सपेंस कॉफ़ी पीने का उसमें से कट कर देता हूँ, यानी कि 15 जो कॉस्ट वो सोच रहा था 15 फ्रैंक्स की, वो कॉफ़ी का मतलब कॉस्ट लगा रहा था अपने 2 वीक्स की, कि उसको मैं नहीं पीऊँगा, उसकी बजाय 15 या इतने इसके आसपास जो मनी वहाँ पे खर्च होगी तो उसको मैं यहाँ इसमें से मैनेज कर लूँगा। तो यानी कि अपने जो मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास के इनकम के जो पर्सन होते हैं वो इसी तरीके से अपने बजट को मैनेज करने की कोशिश करते हैं कि अगर कोई बीच में अननेसेसरी कोई खर्चा आ जाता है तो वो अपने जो कह सकते हैं, अ, पर्टिकुलर जो उसके रेगुलर जो, अ, एक्सपेंसेस हैं उसमें से कट आउट करने की कोशिश करते हैं। तो वहीं पे ये करने की कोशिश कर रहा था। अब देखो क्या होने वाला है वहाँ पे। I answered that I would meet my friend by correspondence. मैंने कॉरस्पॉन्डेंस मीन्स कोई लेटर भेज के दोबारा से उसको आंसर दिया कि मैं अपनी फ्रेंड से मिलने आऊँगा, यानी कि उसने उसको फ्रेंड बोला है यहाँ पे कि अपनी फ्रेंड को मिलने आऊँगा। At Feuillot's on Thursday, Thursday को फोयोट्स में एट हाफ पास्ट ट्वेल्व, यानी कि 12:30 के आसपास। She was not so young as I expected, वो इतनी यंग नहीं थी जितनी मैंने एक्सपेक्ट की थी, यानी कि उस टाइम तो एज ऐसी होती है कि यंग जो बॉय है वो यंग गर्ल की प्रपोजल को एकदम से एक्सेप्ट कर लेता है और उसको मतलब ऐसे माइंड में एक इमेज बना लेता है कि वो ऐसी दिखेगी वैसे दिखेगी, तो मैं ऐसे में जा रहा हूँ वैसे जा रहा हूँ, बट वो मिलने उसके गया तो वो यंग नहीं थी। And in in appearance, appearance imposing rather than attractive, लेकिन वो दिखाने की कोशिश कर रही थी कि वो ज़्यादा अट्रैक्टिव है अपनी बातों से, अपने, अ, लुकिंग से, अपने अपीयरेंस से, वो ऐसा दिखाने की कोशिश कर रही थी, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव अपने आप को इम्पोज करने की कोशिश कर रही थी वो। She was in fact a woman of 40, actual में वो एज के अकॉर्डिंग वो 40 के आसपास की लेडी थी, 40 की एज की। She was talkative, बहुत ज़्यादा बातें करने वाली थी, टॉकेटिव थी। But since she seemed inclined to talk about my me, I was prepared to be an attentive listener, क्योंकि वो मेरे बारे में बातें करने में इंक्लाइंड थी, यानी कि मेरा उसका जो, अ, मोटिव था या पर्पस था सिर्फ मेरे बारे में बात करना था, तो मैं उसकी बातें बड़े ध्यान से सुनने लगा। I was startled when the bill of the fare was brought. Bill of fare means यहाँ पे मेनू की बात है कि मैं स्टार्ड यानी कि एकदम से हैरान रह गया, सरप्राइज रह गया कि जब मैंने मेन्यू देखा।
For the prices were the great deal higher than I anticipated, क्योंकि उस मेनू के अंदर जो प्राइसेस थे वो उन डिशेस के वो बहुत ज़्यादा हाई थे जितना मैंने एंटिसिपेट किया था, जितना वो सोच के, जितना वो सोच के गया था उससे बहुत ज़्यादा वो प्राइजेस उसको दिखाई दे रहे थे उस मेनू में। बट she reassured मी, लेकिन उसने मुझे तसल्ली दी कि ज़्यादा खर्चा नहीं होगा यहाँ पे, मैं सिर्फ ऐसे हम मिलने आए हैं। I never eat anything for luncheon she said. उसने मेरे को क्या एश्योरेंस दी कि मैं ज़्यादा नहीं खाती लंच में। उसने कहा कि आप टेंशन मत लो। ओ don't say that, ऐसा मत कहो। आई आंसर्ड जेनरसली, मैंने जो है बड़ा उदार सा होके, बड़ा मतलब दिल खोल के ऐसे आंसर सा दिया, टेंशन मत लो, मैं बैठा हूँ यहाँ पे खर्चा करने के लिए। बट मन ही मन उसको हिसाब लगा रहा था कि कितना खर्चा हो, हो जाए, इतना खर्चा ना हो जाए तो कभी मेरी जेब हल्की मुश्किल हो जाए करना। I never eat more than one thing, मैं एक चीज़ से ज़्यादा नहीं खाती। I think people eat for far too much nowadays, आजकल लोग बहुत ज़्यादा खाने लगे हैं। अ लिटिल फिश परहैप्स, एक छोटी सी मछली काफ़ी है खानी। I wonder if they have any salmon, काश सैलमन मछली मिल जाती। एक सैलमन एक फ़िश का नाम है जो पिंकिश सी फ्लैश वाली फ़िश होती है, लार्ज फिश होती है वो, पिंकिश सा कलर होता है उसका। तो उसकी उसने डिमांड कर ली। और लेकिन ये जो अब देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा कह सकते हैं एक ट्विस्ट सा होने वाला है कि एक तरफ तो वो ऐसे बात कर रही है कि जैसे वो बहुत ज़्यादा कह सकते हैं कंजर्वेटिव है या वो तो मतलब कम एक्सपेंस करने वाली है, बट एक तरह दूसरी तरफ से वो एक्स्ट्रा वैगेंट भी मतलब यहाँ पे अपने आप को दिखाना चाह रही थी। तो वो ऐसी फ़िश की डिमांड कर लेती है जो बहुत ज़्यादा कॉस्टली है, सबसे महंगी मतलब फ़िश की फ़िश की नाम ले लेती है वो। अब देखो क्या होने वाला, अब उसका क्या बनेगा बेचारे का। Well it was early in the year for salmon, ये सैलमन मछली के लिए साल का सबसे जल्दी वाला समय था। मीन्स अभी सैलमन मछली आनी शुरू नहीं हुई थी, अभी ऑफ सीजन था इसका, यानी कि वैसे तो ये सैलमन मछली वैसे ही बहुत महंगी है और ये ऑफ सीजन में और ज़्यादा मतलब कॉस्टली होने वाली थी, और वो भी ऐसी जगह पे इस रेस्टोरेंट में जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है, बहुत ही ज़्यादा महंगा है, जहाँ पे वो लंच करने आए थे। तो फोयोट जो रेस्टोरेंट है इसके इसमें तो और ज़्यादा मतलब ये कॉस्टली मिलने वाली थी। तब उसने उसकी डिमांड कर ली और ये ऑफ सीजन में उसने इसको ऊपर से डिमांड कर दी। It was not on the bill of fare, actual में ये bill of fare means menu में भी नहीं थी अभी लिखी हुई, क्योंकि अभी वो अवेलेबल नहीं थी। But I asked the waiter if there was any, लेकिन फिर भी मैंने उसका दिल रखने के लिए वेटर से वैसे झूठ मूठ पूछ लिया कि क्या कुछ इंतजाम हो सकता है सैलमन का। मेरे को लगा कि शायद वेटर मना ही कर देगा क्योंकि है ही नहीं सीज़न भी नहीं है और वहाँ पे मेनू में भी मतलब उसका आ, कह सकते हैं कि प्रिंटिंग नहीं हो हो रही थी। तो मेरे को लगा शायद यहाँ पे वेटर मना ही कर देगा बट हुआ क्या? मेरी तो यहाँ पे लक ही ख़राब था bad luck. Yes a beautiful salmon had just come in. हाँ एक सुंदर सी सैलमन जो है अभी अभी आई है। अब इसको बहुत झटका लगा, अब ये क्या हो गया? It was the first they had had. और हम जो हैं, हमारी किस्मत इतनी मतलब वो वेटर दिखाने की कोशिश कर रहा थी, आपकी लक इतनी बेटर है कि साल बाद जो है अभी अभी जब ये सीज़न शुरू हुआ होने वाला है, अभी अभी आप जो है फ़र्स्ट कस्टमर होंगे जो इस सैलमन को फिश को मतलब ऐसे रिसीव करेंगे। It was the first they had had कि आप पहले होने वाले हैं जो जिनको ये मछली मिलने वाली है। तो मैंने बुझे मन से I ordered it, मैंने इसे ऑर्डर कर दिया फॉर my guest, अपने गेस्ट के लिए। The waiter asked her if she should have something while it was being cooked. और वेटर का काम होता है कि बार बार पूछना और लाऊं और लाऊं और कुछ लाऊं। तो वेटर यहाँ से फिर से वो मतलब कह सकते हैं उसको पूछने लगा अपने कह सकते हैं गेस्ट से कि जब तक वो तैयार हो रही है, कुकिंग हो रही है उसकी फ़िश की, तो इन बिटवीन उनको उनके लिए कुछ और ला सकता हूँ मैं, क्या कुछ और चाहिए आपको? तो वो पहले ही मतलब उनको मैं उसको महँगा लग रहा था वो, और वो वेटर और पूछने लग गया बीच में। तो अब देखो क्या हालत होने वाली है उसकी। नो she answered. अब वो गेस्ट जो थी साथ में आई हुई थी लेडी, वो मतलब झूठ मूठ का मतलब बार बार दिखाने प्रेटेंड करने की कोशिश कर रही थी कि उसको ज़्यादा नहीं खाती और कुछ आ, हल्का ही लेगी और ज़्यादा खाएगी भी नहीं, बट वो सबसे पहली डिश ही उसने सबसे महंगी फ़िश की डिमांड कर दी। अब वो यहाँ पे देखो दोबारा क्या कह रही है, नो मुझे कुछ नहीं चाहिए, she answered, I never eat more than one thing, एक चीज़ से ज़्यादा मैं नहीं खाती, बार बार वही रिपीट कर रही थी line. Unless you had a little caviar, अगर कैवियर मिल थोड़ा सा कैवियर मिल जाए तो बस उससे काम चला लूँगी, वैसे तो मैं एक चीज़ खाती हूँ। अब देखो ये कैवियर का नाम ले दिया। अब कैवियर क्या होती है? कैवियर जो है एक salty relish made from the eggs of sturgeon और certain other large fish eaten as an appetizer, यानी कि एक एपेटाइजर के रूप में खाने खाने वाली एक uh, कह सकते हैं फ़िश के एग की एक कुछ रेसिपी है जो मतलब एपेटाइजर के रूप में यानी कि भूख बढ़ाने के पर्पज से खाई जाती है, हल्का स्नैक्स कह सकते हैं इसको, नॉन वेज स्नैक्स। तो ऐसा होता है और सबसे कॉस्टली होता है ये, और ऊपर से ऐसे रेस्टोरेंट में जहाँ पे ये बहुत ज़्यादा महंगा मिलने वाला है, फोयोट रेस्टोरेंट में। तो अब उसने उसकी डिमांड कर दी। अब देखो आई नेवर माइंड कैवियर, तो मैं कैवियर को नहीं छोड़ना चाहूँगी, मैं ले लूँगी इसको, मतलब ऐसे प्रेटेंड कर रही है कि ठीक है चला लूँगी काम, बट ऐसा नहीं है, मतलब ऐसा नहीं खाऊंगी, मतलब ऐसा ज़्यादा नहीं खाऊंगी मैं, बट इतना खा लूँगी। मतलब ये कहने का मतलब सबसे कॉस्टली चीज़ मांग रही है और उसके बाद भी ऐसे दिखा रही है कि जैसे वो कुछ खा भी नहीं रही है। My heart sank a little, मेरा दिल बैठ गया। अब उसका तो दिल बैठना ही था, पहले हिसाब मोडेस्ट उसका लंच का लेके लगा के आया था वो, बट यहाँ पे महँगी महँगी मतलब डिशेज ऑर्डर हो रही थी उसके गेस्ट से द्वारा। I knew I could not could not afford caviar, मुझे पता था कि मैं कैवियर को अफोर्ड नहीं कर पाऊँगा, यानी कि इतनी महँगी को मैं कैसे पे कर पाऊँगा इसके लिए। But I could not very well tell her that, लेकिन मैं उसको ऐसा कुछ भी नहीं कह पाया क्योंकि वो तो मेरी कह सकते हैं मेरी आ, कह सकते हैं एक्सेप्टेंस पे आई थी, यानी कि मैंने अपनी परमिशन दी थी, ठीक है अभी मैं आपको लंच दूँगा, तो मेरी गेस्ट थी वो, तो मैं उसको मना नहीं कर पा रहा था, तो अब कैसे मना करूँ, ऊपर से कैसे पे करूँ, दोनों तो मतलब ऐसे उसमें उलझ गया वो आयरनी में। I told the waiter by all means to bring caviar, यानी कि मन में नहीं था कहना, लेकिन फिर भी पूरा जोर लगा के मैंने गुस्से में या अपने मन से कैसे भी कह सकते हैं वेटर को कहा ला, ले आओ ले आओ, इसे तो ले ही आओ कैवियर को। For myself I choose the cheapest dish on the menu and that was a mutton chop. और मैंने अपने लिए, क्योंकि सारा तो बिल उसने पे मतलब खर्च करवा दिया था, अभी पे करना बाकी था, लेकिन बिल की शुरुआत तो कर दी थी उसने, तो अब अपने लिए वो क्या कर रहा था बेचारा, सबसे सस्ती मेनू के अंदर उसने डिश ढूंढी जो थी मटन चॉप, वही ऑर्डर की उसने। अब वो क्या कह रही है उसको बातें सुनाने लग गई। I think you are unwise to eat meat, मेरे ख्याल से आपको आपका मीट खाना अनवाइज है, यानी कि सही डिसीजन नहीं है। She said, उसने कहा, I don't know how you can expect to work after eating heavy things like chops. तो मुझे नहीं लगता कि आप चॉप्स जैसी हैवी थिंग खाने के बाद अपने काम को पे फोकस कर पाओगे, यानी कि इतना ज़्यादा हैवी हो जाएगा, आप कैसे काम कर पाओगे। तो ऐसा मतलब वो तो आ, उसकी फीस देख, उसकी चार्ज देख के मतलब वो ऐसे पेमेंट चीज़ मंगा रहा था, बट जो लेडी है उसको ऐसा लग रहा था कि ये सिर्फ ये खाना चाहता है इसलिए मंगा रहा है। तो दोनों तरफ से मतलब यहाँ पे एक कह सकते हैं ह्यूमरस सा इवेंट यहाँ पे बन रहा था। I don't believe in overloading my stomach, मैं अपने पेट को ओवरलोडिंग करने में यकीन नहीं करती, यानी कि आप भी मत कीजिए ऐसी तरीके से बाहरी खाना, बाकी आपकी मर्जी, ऐसे शो करने की कोशिश कर रही थी वो। Then came the question of drink, अब ड्रिंक की बात आ, आ गई, ड्रिंक क्या चाहिए, वेटर ने पूछा। I never drink anything for luncheon she said, मैं लंच में ड्रिंक नहीं करती, उसने रिप्लाई किया। अब देखो बार बार मना भी कर रही है और एक आ, सबसे मतलब हर चीज़ को मना करके और उसी, उसी चीज़ में उसी आइटम में सबसे महँगी आइटम मंगा लेती है। देखो उसको क्या कर रही है वो बार बार। अब देखो फिर क्या करेगी वो, वो ड्रिंक के लिए मना कर रही है कि मैं लंच में ड्रिंक नहीं लेती। नीदर do I, मैं भी नहीं लेता। आई आंसर्ड प्रॉम्प्टली, मैंने भी तो, मतलब एकदम से प्रॉम्प्टली होता है, एकदम से मैंने क्विकली जो है आंसर दिया, कभी कहीं वो ऑर्डर ना कर दे तो मैं पहले ही मना कर दूँ, तो मैंने ऑर्डर तो मतलब ऐसे मना तो कर दिया, बट अब देखो क्या करेगी वो लेडी। अब यहाँ पे नोट दिया हुआ है सैलमन जो है और caviar and Asparagus are very expensive food items that a person of average means can not even dream of ordering at a costly hotel like the Foyot's. अब जैसे इस स्टोरी में हमने पढ़ा है फोयट जैसे रेस्टोरेंट में आ, वैसे तो इसमें तो कोई भी सिंपल डिश भी मतलब बहुत ज़्यादा कॉस्टली है और लेकिन जो ये डिशेस यहाँ पे नाम लिए जा रहे हैं सैलमन कैवियर एंड एपारगस ये तो सबसे ज़्यादा कॉस्टली आइटम्स हैं और वो भी फोयो जैसे रेस्टोरेंट में तो और ज़्यादा कॉस्टली तो इसको तो एक सिंपल एवरेज इनकम वाला पर्सन जो है इवन ड्रीम भी नहीं कर सकता कि उसके बारे में वो सोच भी सके ऑर्डर करना तो बहुत बहुत दूर की बात है। तो देखो आगे क्या होने वाला है उसके साथ ड्रिंक की बात चल पड़ी है। अब वो ड्रिंक में क्या कह रही है? ड्रिंक नहीं लेती मैं लंच में एक्सेप्ट वाइट वाइन हाँ वाइट वाइन ले लेती हूँ। अब देखो वाइट वाइन सबसे महँगी वाली का नाम ले दिया उसने। She proceeded as though I had not spoken उसने मतलब आगे बढ़ते हुए ये बात कही और ऐसा दिखाने की कोशिश की जैसे उसने कुछ कहा भी नहीं। These French white wines are so light ये जो फ्रेंच वाइट वाइन्स होती हैं, बड़ी लाइट होती हैं मतलब ये ज़्यादा ज़्यादा पेट को भरेंगी भी नहीं, ये बहुत ज़्यादा लाइट होती हैं। They are wonderful for the digestion और ये डाइजेशन के लिए भी अच्छी हैं मतलब पचाने के लिए भी हाँ, मतलब बहुत अच्छी हैं तो इनको लेने में कोई बुराई भी नहीं है मतलब सबसे कॉस्टली का नाम लिया इसने। What would you like आप क्या लेना चाहोगे? I asked मैंने पूछा। होस्टिएबल स्टिल मतलब अभी भी मतलब मेहमान नवाजी के मूड में मतलब दिखाने की कोशिश कर रहा था मैं तो मैं उसको बोल रहा था आप क्या लेना चाहोगी? But not exactly effusive effusive means enthusiastic नहीं था मतलब उत्साह नहीं था मन मतलब ऐसे मेरी बातों में बट ऐसे रिवाज के तौर पे मतलब ऐसे दिखाने की कोशिश कर रहा था कि मैं मेहमान नवाजी कर रहा हूँ यहाँ पे, कि मैं पूछ रहा हूँ what would you like तो आप वाइट वाइन में क्या लेना चाहोगी? She gave me a bright and amicable flash of her white teeth उसने मेरे को अपने सफ़ेद दांतों की एक चमकदार और एक प्यारी सी मुस्कान मतलब मेरी तरफ फ्लैश की। तो my doctor won't let me drink anything but champagne मेरे डॉक्टर ने मेरे को कोई भी ड्रिंक लेने से मना किया है बट इसके लिए मेरे परमिशन दे दी है कि मैं शैम्पेन ले सकती हूँ। वो देखो वाइट वाइन भी शैम्पेन का नाम ले दिया। शैम्पेन जो है सबसे एक्सपेंसिव ड्रिंक है जो फ्रांस में आ, मतलब प्रोड्यूस होती है और सबसे महँगी ड्रिंक में से वाइट वाइन में से है वो। तो उसका नाम लिया। अब देखो उसके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई। अब एक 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 करके डिश बढ़ती जा रही है और वो भी सबसे कॉस्टली वाली। अब वो कह, कहता है I fancy I turned tariff trifle pale और मैं जो है मेरा चेहरा जो है पीला पड़ गया। I ordered half a bottle मैंने आधी बोतल का ऑर्डर किया। I mentioned casually that my doctor had absolutely forbidden me to drink champagne. मैंने मेंशन किया कि मेरे डॉक्टर ने तो मेरे को पूरी तरह से शैम्पेन पीने से मना किया है, तो इसलिए मैंने हाफ ही बोतल मंगा लेता हूँ, आप ही पी लेना, मैं नहीं पीऊँगा। मतलब कि मैं कम से कम खर्चा करने की सोच रहा था, खर्चा घटाने की सोच रहा था, बट बीच बीच में अब ये बढ़ता ही जा रहा था। What are you going to drink then? तब आप क्या लोगे जब आपको डॉक्टर ने मना किया कर दिया तो? अब वो बेचारा बेचारा आदमी क्या बोल रहा है, वाटर, मैं तो पानी से काम चला लूँगा, आप ही पी लो सारा कुछ। तो अब देखो आगे क्या होने वाला उसके साथ। She ate the caviar and she ate the salmon. Caviar खा चुक खा ली, सैलमन खा ली। She talked gaily of art and literature and music, और बीच बीच में आर्ट, लिटरेचर और म्यूजिक की बातें उसके साथ कर ली। But I wondered what the bill would come to. अब मैं अभी, लेकिन वो बातें की जा रही थी मेरे से आर्ट वगैरह की, लेकिन मेरे दिमाग में चल रही थी बातें बिल की कि कितना बिल आएगा। When my mutton mutton chop arrived she took me quite seriously to task. और जैसे मेरा मटन चॉप आया वो मेरे से बातें सुनाने लग गई, मुझे सीरियस होके, मतलब ऐसे दिखाने लगी कि वो सीरियसली मेरी चिंता कर रही है। I see that you are in the habit of eating a heavy luncheon. मुझे लगता है कि आपको हैवी लंच करने की आदत है, हैवी खाना खाते हो आप लंच में, वो खा तो सब कुछ आप रही है और देखो उसी को मतलब एक किस्म से जिम्मेवार ठहरा रही है कि आप इतना हैवी क्यों खा रहे हो। I am sure it's a mistake. मुझे लगता है, मुझे विश्वास है कि आप ये गलती कर रहे हो। Why don't you follow my example? आप मेरे एग्जाम्पल को फॉलो क्यों नहीं करते? And just eat one thing, और सिर्फ लंच में एक ही चीज़ खाइए। I am sure you would feel ever so much better for it. मुझे पक्का विश्वास है कि आप बहुत ज़्यादा हल्का महसूस करेंगे अगर आप हल्का एक ही टाइम एक ही तरह का आप भोजन करेंगे लंच में, एक ही चीज़ खाएंगे लंच में और या कम खाएंगे तो आप बहुत हल्का महसूस करेंगे, आप फिट महसूस करेंगे अपने आप को। तो वो देखो क्या आयरनी है कि ह्यूमरस है यहाँ पे, स्कार्स है कि वो खा कूद रही है और उसी को मतलब किस्म से लेक्चर दे रही है कि आप कम खाइए। I am only going to eat one thing. बार बार एक ही बात कही जा रही है कि मैं तो एक ही चीज़ खा रही हूँ, मैं तो एक ही चीज़ खाने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने भी बोला I am only going to eat one thing, मैं भी एक ही चीज़ खाने वाला हूँ। I said, मैंने कहा। As the waiter came again with the bill of fare, दोबारा से जब वो वेटर मेनू के साथ वहाँ पे आया तो मैंने भी यही बात बोली। She waved him aside with an airy gesture, यानी कि हाथ हिलाते हुए एक ऐसे हवा हवाई सी, मतलब उसने एक जेस्चर के साथ यानी कि इशारे के साथ वेटर को वहाँ से जाने के लिए कहा, साइड में हटने के लिए कहा। No no I never eat anything for luncheon. हमें हर हर चीज़ लंच में नहीं खानी चाहिए, जस्ट ए बाइट।
Uh, मैं सिर्फ कुछ टुकड़े ही खाती हूँ, मतलब कुछ ही, कुछ ही चीज़ खाती हूँ, मतलब कुछ ही हिस्सा लेती हूँ खाने का। I never want more than, more than that, मैं इससे ज़्यादा नहीं खाती। And I eat that more an excuse for conversation than anything else. और मैं ये जो कुछ खा भी रही हूँ यहाँ पे वो सिर्फ एक बहाने से खा रही हूँ कि कन्वर्सेशन का एक बातचीत करने का एक बहाना मिल गया हमें यहाँ बैठने का, अदरवाइज़ मैं लंच करती भी नहीं हूँ। I could not possibly eat anything more, मैं मतलब ज़्यादा भी ज़्यादा कुछ नहीं खाती, unless they had some of those giant asparagus. Asparagus जो है एक बहुत एक और महँगी डिश इसने यहाँ पे नाम ले दिया। इससे पहले बहुत दो डिशेज वो महँगी महँगी खा चुकी है, अब वो मतलब एक ड्रिंक भी कर चुकी है महँगी वाली, शैम्पेन का नाम ले चुकी है। अब एस्पारगस के मतलब ये रह गया था, तब ये और बोल दिया उसने। और इस तरीके से बोला, देखो इतनी बातें करके जैसे वो कुछ खा भी नहीं रही है, कुछ खाया ही नहीं है उसने, तो कितना उसके साथ मतलब उसके मतलब कह सकते हैं उसके साथ एट्रोसिटी हो रही है यहाँ पे, अत्याचार हो रहा है उस बेचारे पे। I should be sorry to leave Paris without having some of them, कि ये जो पेरिस की कोई फेमस डिश है तो वो कहती है कि ये मेरे मुझे पछतावा होगा, सॉरी फील होगा अगर मैं पेरिस में आकर भी इस एस्पारगस को खाए बिना यहाँ से चली जाती हूँ। तो वो ये कह रही है कि मेरे को जायंट एस्पारगस मिल जाएँ, बड़े बड़े पीस मिल जाएँ एस्पारगस के, तो बहुत ज़्यादा बढ़िया होगा। My heart सैंग, मेरा तो दिल बैठ गया, बैठना ही था, इतना महँगा मतलब महँगी महँगी चीज़ें जो ऑर्डर की जा रही थी। I had seen them in the shops, अब मैं अपनी बात कर रहा था कि मेरे, मैंने तो ये बड़ी बड़ी शॉप्स में देखी थी ये चीज़ें। I knew that they were horribly expensive, और मुझे, मुझे पता था कि ये बहुत ही ज़्यादा ही महँगी थी। My mouth had often water at the sight of them, कई बार दुकानों में देखकर ही मेरा मुँह में पानी आ जाता था इन चीज़ों को, और यहाँ पे ये मैं, मैं खा नहीं पा रहा था और ये मेरे सामने इसको मेरे पेमेंट पे इसको विश कर, डिमांड कर रही थी, ऑर्डर कर रही थी। फिर भी मैंने उसका दिल रखने के लिए मतलब वेटर को ऑर्डर मारते हुए बोला, madam wants to know if you have any of those giant asparagus. मैंने वेटर को बोलते हुए बोला, वेटर को कहा कि मैडम जानना चाहती हैं कि क्या, क्या आप उनके लिए बड़े-बड़े एस्पारगस के पीसेस ला सकते हैं। तो मेरे को लगा कि शायद वेटर यहाँ पे मना कर देगा, लेकिन यहाँ तो वेटर भी आगे से कलाकार निकला। क्या बोल रहा है वो, I tried with all my might to will him say to no. मैंने कोशिश की कि किसी तरीके से, मतलब ये अपना पूरी कोशिश थी कि मेरा मन ये कह रहा था कि मैं किसी तरीके से ना हो जाए इस चीज़ की, ये चीज़ ना आए यहाँ पे। A happy smile spread over his broad priest like face, लेकिन ये ऑर्डर सुन के उसका तो चेहरे पे चमक आ गई वेटर के, मतलब यहाँ तो उल्टा पड़ गया पासा।
के स्माइलिंग फेस के साथ अपने चेहरे पे और प्रीस्ट लाइक फेस के साथ, मतलब बड़े शानदार उसने मूड के साथ उसकी तारीफ़ करनी शुरू कर दी डिश की। ही अश्योर्ड मी, उसने मेरे को विश्वास दिलवाया, दिलाया that they had some so large, so splendid, so tender that it was a marvel, कि वो उसके, उनके रेस्टोरेंट में तो बहुत बड़े बड़े, बड़े शानदार, बड़े सॉफ्ट किस्म के और बड़े ही कह सकते हैं कि अद्भुत, जो कहीं पे ना मिलते हों, सभी मतलब फेमस जो वो रखते हैं, मतलब इतने हैं कि मुंह में रखते ही आपको तो इतना टेस्ट लगेगा, इतना बढ़िया मक्खनदार, बहुत कह सकते हैं बटरी हमारे पास ये स्पार्क अपारगस है कि आप, मैं हम अभी भी लेके आता हूँ आपके लिए, आप क्या याद रखोगे, आप, ये तो हमारी रेस्टोरेंट की मतलब शान है ये चीज़ें तो, तो अगर मना भी करना चाहे तो भी ना मना कर पाए, ऐसे उन्होंने डिस्क्रिप्शन उसकी डिश की दे दी। अब मैं क्या करता, I am not in the least hungry, my guest sighed, but if you insist I don't mind having asparagus. अब वो ऐसे प्रेटेंड कर रही है कि जैसे खाना नहीं चाह रही है, लेकिन वो वेटर उसको ज़बरदस्ती खिलाने के लिए इंसिस्ट कर रहा है। वो कहता है, कहती है I am not in the least hungry, मैं बिल्कुल भी भूखी नहीं हूँ। माई गेस्ट साइड, मेरी गेस्ट ने एक सांस लेते हुए बोला, मुझे भूख तो नहीं है, लेकिन आप इंसिस्ट कर रहे हो, इतना जिद कर रहे हो, तो चलो आपके दिल रखने के लिए मैं अपारगस थोड़ा सा ले लेती हूँ। मतलब इस तरीके से वो दिखाने की कोशिश कर रही है और मंगा भी सबसे महंगी वाली अपनी विश से रही है। I ordered them, मुझे ऑर्डर करना पड़ गया, मैंने ऑर्डर दे दिया। Are it going to have any, आप नहीं लोगे अपने, अपने लिए? वो मतलब उसने मेरे को क्वेश्चन पूछा कि आप नहीं मंगाने जा रहे हो, आपने मेरे लिए मंगा दिया, अपने लिए नहीं मंगा रहे हो। मैंने क्या जवाब दिया, मैं कैसे मंगाऊँ, अब तेरे लिए तो मंगाना मुश्किल है। No I never eat asparagus, मैंने मतलब ऐसे बहाना बनाया कि मैं तो अपारगस खाता ही नहीं हूँ, मुझे तो नहीं चाहिए। I know there are people who don't like them, हाँ मुझे जवाब, जवाब दे रही है इस बात का, हाँ मुझे पता है कुछ लोगों को पसंद नहीं है। The fact is that you ruin your palate by all the meat you eat. तो वो उल्टा मेरे को मेरे ऊपर भी एक स्कारसिज्म कर रही है, ताना मार रही है कि आपने अपना टेस्ट, पैलेट का मतलब होता है अपना सेंस ऑफ टेस्ट जो है वो आपने रियून कर दिया, ख़त्म कर चुके हो आप, ये इतना भारी भारी मीट खा के आपको तो मतलब आपकी जीभ ने टेस्टी पहचानना बंद कर दिया है। आप जैसे लोगों को तो टेस्ट का ही नहीं पता कि कौन सी चीज़ खानी चाहिए कौन सी नहीं, एक ये घटिया किस्म का सब तरह का मतलब मीट खा के बैठ जाते हो आप लोग, मतलब ऐसे एकदम से सुने उसको सुना दी चार बातें और उसी के चीज़ उसे बिल से ऑर्डर करके। We waited for the sparg asparagus to be cooked, हमने एस्पार्गस पकने तक वेट किया। पैनिक सीज्ड मी, पैनिक जो घबराहट थी वो उसने मेरे को जकड़ लिया, मेरे अंदर घबराहट छा गई बुरी तरह से कि क्या होगा क्या होगा, बार बार मेरे मन में ये बातें आई जा रही थी और वो आगे से आगे ऑर्डर किए जा रही थी महंगी से महंगी चीज़ें। It was not a question now how much money I should have left for the rest of the month. अब ये क्वेश्चन तो ख़त्म ही हो गया था कि अ, अग, मतलब जो बचे हुए महीने के दिनों के लिए मेरे पास कुछ पैसा बचेगा भी नहीं जिससे मैं महीने का गुजारा कर पाऊँगा। ये क्वेश्चन तो अब मेरा मन में आना ही बंद हो गया, बल्कि क्वेश्चन तो अब ये नया क्वेश्चन क्रिएट हो गया, but whether I had enough to pay the bill, कि अब बिल भी पूरा कर पाऊँगा या नहीं। पहले तो ये था कि कम से कम पैसा खर्चूँ ताकि महीने में थोड़ा कुछ दिनों के लिए तो मेरे पास पैसा बचे। अब तो मेरे पास ये क्वेश्चन भी खत्म हो गया था कि महीने के लिए पैसा क्या बचे, अब तो ये पूरा महीने का पैसा देने के बाद भी ये बिल पे, पे, पेमेंट हो पाएगी या नहीं, ये मतलब ये, ये क्वेश्चन ही बदल गया था अब तो। It would be mortifying to find myself ten francs short and be obliged to borrow from my guest. तो वो मनी मन सोच रहा है, अ, कि ये एक मोर्टिफाइंग का मतलब है यहाँ पे ह्यूमिलिटेटिंग, यानी कि एक शर्मिंदगी वाला, एक शर्मिंदगी वाला मौका हो जाएगा अगर मेरे पास दस फ्रैंक कम पड़ गए बिल में और मुझे अपने गेस्ट से बोरो करने पड़ गए, उधारे मांगने पड़ गए दस फ्रैंक उस, अ, बिल पेमेंट करने के लिए, तो बड़ा एक किस्म से शर्मिंदगी वाला, अ, सीन हो जाएगा, ह्यूमिलिटेटिंग हो जाएगा, मोर्टिफाइंग हो जाएगा। I could not bring myself to do that. मैं इस सिचुएशन में अपने आप को नहीं डालना चाहता कि मेरे को किसी से पेमेंट मांगनी पड़ेगी, इधर से खुदार भी बन रहा है। I knew exactly how much I had and if the bill come to came to more, I made up my mind and that I would put my hand in the my pocket and with a dramatic cry start up and say it had been picked. तो मुझे अब मैंने मन में सोच लिया था एग्जैक्टली, मुझे पता था अब मैं क्या क्या करूँगा अगर पे जा, बिल जो है मैं हमारी आ, मेरी पॉकेट मनी से ज़्यादा, मतलब मेरे पॉकेट में जितने पैसे हैं उससे बिल अगर ज़्यादा आता है तो मेरे को, मैंने मन में सोच लिया था, प्लान बना लिया था कि मैं क्या करूँगा। तो मैंने अपना माइंड तैयार कर लिया था इसके लिए कि मैं क्या करूँगा अगर पेमेंट ज़्यादा, मतलब बिल ज़्यादा बनता है तो मैं अपनी पॉकेट में हाथ डालूँगा और ड्रामेटिक यानी कि एक ड्रामा करूँगा चिल्लाने का कि मेरा पॉकेट किसी ने मार लिया है या मेरी जेब काट लिया किसी ने, जिससे अब मैं पेमेंट नहीं कर पाऊँगा, तो मैं ऐसे ड्रामा करने की कोशिश करूँगा। तो मैं अपने मन में ये प्लानिंग बना, बनाने लगा था बैठे बैठे। Of course it would be awkward if she had not money enough either to pay the bill. फिर वो उसका उसी, उसी के ऊपर काउंटर क्वेश्चन कर रहा है अपनी ही प्लानिंग के ऊपर कि अगर मैं ये प्लानिंग कर तो लूँगा कि मेरा मतलब पॉकेट यहाँ पे कट, कट हो गई है तो मैं पेमेंट नहीं कर पाऊँगा, लेकिन पेमेंट तो करनी पड़ेगी, और अगर गेस्ट जो मतलब अगर मैं नहीं करूँगा तो फिर वो मेरे को गेस्ट को करनी पड़ेगी, तो ये तो एकर्ड ऑकवर्ड हो जाएगा। अगर उसके पास भी पूरी बिल पेमेंट करने के लिए पेमेंट ना हुई तो क्या होगा, आगे क्या होगा। तो आगे बैठे बैठे वो प्लानिंग बना रहा था। Then the only thing would be to leave my watch and say I would come back and pay later. तो लास्ट में एक ही चारा बचेगा कि अगर ऐसा होता है तो कि मैं अपनी वॉच निकाल के वहाँ पे रख दूंगा गिरवी, कि उनको कहूँगा कि अगली बार मैं पेमेंट लेके आऊँगा और ये अपनी वॉच ले जाऊँगा, तो ऐसा करके ही मेरा पीछा छूटेगा। तो ये सारी प्लानिंग वो मन में बना रहा था कि बिल आने के बाद क्या करूँगा। द एस्पारगस अपीयर्ड, तो एस्पारगस आ गया। दे वर एनॉर्मस, वो एस्पारगस जो थे बहुत ज़्यादा थे, बड़े-बड़े थे। सेकेंड जूसी थे एंड एपेटाइजिंग, और मुंह में पानी लाने वाले थे, ऐसे थे।
The smell of the melted butter tickled my nostrils, जो उसके ऊपर फैले हुए बटर की, जो पिघले हुए बटर की जो स्मेल थी, उसने मेरी नोस्ट्रिल्स को, मेरी नाक की अंदर की जगह को खुशबू से भर दिया, पूरे उसमें भर दिया, एक मदहोशी से भर दिया कि मैं मतलब पूरा मन था मेरा खाने का, मुंह में पानी आ रहा था, बट इतना महंगा और वो अपनी पेमेंट से किसी और को खिला रहा हूँ, तो अपने खाने की हिम्मत ही नहीं मन पा रही थी कैसे खाऊं। But all I could do was to watch my guest thrust them down in large mouthfuls. लेकिन मैं सिर्फ इतना कर पा रहा था कि अपने सामने बैठी गेस्ट को उसको पूरे मुंह खोल के बड़े बड़े पीसेस को अपने मुंह में निगलते हुए देख पा रहा था। यानी कि अपने सामने किसी को मेरी फेवरेट डिश खाने की, जो मैंने ज़िंदगी भर कभी सोची भी नहीं थी खाने की, कभी देख मतलब ऐसे मन सिर्फ सोच ही पाया था जिसको, वो मैं किसी और को सामने खाते हुए देख पा रहा था, देख रहा था बस, और कुछ कर भी नहीं पा रहा था। एट लास्ट she finished, आखिर में उसने ख़त्म कर दिया, सारा खा गई वो। अब मैंने मतलब उससे और उसकी विश पूछी, कॉफ़ी, झूठ में बोला उसको, कॉफ़ी, क्या कॉफ़ी भी चाहिए? अब वो कहाँ मना करने वाली थी, उसको तो हर चीज़ चाहिए, और ऊपर से ये कहना कि मैंने नहीं खाना कुछ भी। तो उसने क्या जवाब दिया, yes just an ice cream and coffee. अब एक चीज़ के साथ दो चीज़ें और एक चीज़ फ्री साथ में मांग रही है वो, कि कॉफ़ी के साथ आइसक्रीम भी मंगा लो। She answered, उसने आंसर दिया। I was past caring now, so I ordered coffee for myself and an ice cream and coffee for her. अब मैंने परवाह करनी छोड़ दी थी, पास्ट केयरिंग now मतलब अब, अब तो मैंने इस बिल की या पेमेंट की या इस तरीके के डर डूर की सब चिंता करनी छोड़ दी, अब तो जो होगा देखा जाएगा। तो मैंने अपने लिए भी कॉफ़ी मंगा ली, देखा जाएगा अब तो, अब तो खुद को खुद को भूखा मरूँ, खुद भी मंगा लूँ कुछ। तो अपने लिए कॉफ़ी मंगा ली और उस मैडम के लिए कॉफ़ी और आइसक्रीम दोनों चीज़ें मंगा ली। You know there is one thing I thoroughly believe in, she said. तब वो आगे बातें बढ़ाते हुए कह रही है कि आ, आ, उसने कहा कि you know there is one thing I thoroughly believe in, क्या तुम्हें पता है कि मैं एक चीज़ को हमेशा मानती हूँ और उस पर विश्वास करती हूँ। As she ate ice cream, ice cream खाते हुए बोली, one should always get up from a meal. हर किसी कोई भी कोई भी व्यक्ति जब कोई खाना कुछ खाता है तो उसको इस तरीके से खाना चाहिए अपने खाने को, feeling one could eat a little more, कि कोई मतलब वो अपने खाने के बाद कुछ जगह बना बना के रखे पेट में, यानी कि उस खाने के बाद भी कुछ थोड़ी बहुत जगह उसके पेट में रहनी चाहिए, कितना ही खाना चाहिए, मैं तो हमेशा मानती हूँ। तब उस इसकी बात का क्या मतलब निकला, तो मैंने सोच मैं मैंने सोचा कि शायद इसको अभी और भूख है, अभी इसका पेट नहीं भरा है, तो इसलिए मतलब इनडायरेक्टली मेरे को ये कहना चाह रही है कि मेरे पेट में अभी जगह है। तो मैंने उससे पूछा, आर यू स्टिल हंग्री, अभी भी आपको भूख लगी है? I asked faintly, मैंने बेहोश सा होते हुए पूछा, एकदम मतलब ऐसे एक कह सकते हैं हिलते हुए, मतलब माइंड ब्लोइंग होते हुए, मेरा सिर चकराते हुए मैंने उससे पूछ लिया, अभी भी आपको भूख लगी है?
Oh no I am not hungry नहीं नहीं, मुझे भूख कहाँ लगी है? You see तुम्हें पता तो है I don't eat lunch मैं तो लंच ही नहीं करती। I have a cup of coffee in the morning and then dinner मैं तो सुबह से कॉफ़ी लेती हूँ और उसके बाद तो सीधा डिनर ही करती हूँ लंच तो मैं करती ही नहीं हूँ। और देखो मैडम जी सारा कुछ खा गई, महँगा महँगा, उसको बेचारे को उजाड़ गई। उसके बाद भी कहती है, मैं कुछ नहीं खा रही, खा तो खाऊँगी। और ऊपर से कहती है, थोड़ा बहुत पेट में जगह छोड़नी चाहिए खाने के लिए। But I never eat more than one thing for luncheon और अगर लंच करना भी पड़ जाए तो उसमें एक से ज़्यादा चीज़ें नहीं खाती मैं। देखो बातें, देखो मैडम की बड़ी बड़ी। I was speaking for you मैं तो सिर्फ़ आपके लिए कह रही हूँ कि आप तो जो है मतलब इतना भारी भारी खा चुके हो, अब इतना सारा खा चुके हो, थोड़ी बहुत तो जगह छोड़नी चाहिए थी आपको पेट में। देखो क्या सीन है। ओ आई सी ओ ठीक है, आपकी जो कह रही हैं सही है। Then a terrible thing happened तब एक बड़ी ही भयानक घटना हुई। अब देखो इससे भयानक क्या होगा, उस भयानक ही भयानक हुआ जा रहा है उसके साथ, अब एक और की भयानक क्या होने वाला है। While we were waiting for the coffee जब हम कॉफ़ी के लिए वेट कर रहे थे the head waiter came up to us bearing a large basket full of huge peaches कि जो हेड वेटर था वहाँ का, जब तक कॉफ़ी तैयार हो रही थी तो वो हेड वेटर जो है, एक बास्केट लेकर आया, बड़ी बास्केट जिसमें बड़े बड़े जो पीचेस थे, आड़ू थे, वो भरे पड़े थे। They had the blush of an innocent girl और वो ऐसे चमक रहे थे, वो पिंकिश से ऐसे थे रेड कलर के, कि जैसे कि एक आ, कह सकते हैं भोली भाली लड़की के आ, वो शर्मा रही हो भोली भाली लड़की है तो जब शर्माते हुए जब उसके गाल हो जाते हैं गुलाबी तो वैसे वैसे उनका कलर था, यानी कि बिल्कुल फ्रेश थे। They had the rich tone of an Italian landscape और वो साफ दिखने में ऐसे लग रहे थे कि इट, इटली में किसी महँगे वाले प्लांट में उगे हुए महँगे वाले बीजों से तैयार हुए आड़ू थे में मतलब देखने से पता चल रहा था बहुत ज़्यादा कॉस्टली थे वे। But surely peaches were not in the season then और सबसे बड़ी बात पीचीज़ का तो सीजन भी नहीं था ऑफ सीजन में ये आए थे और वो इतने फ्रेश थे तो इट मीन्स कितने कॉस्टली होने वाले थे वो भी ऐसी जगह पे ऐसे रेस्टोरेंट में जो भी पहले ही बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। तो मेरा तो सांस निकलने वाली थी बस। लॉर्ड न्यू भगवान ही जानता था that they what they cost कि उनकी क्या कीमत होने वाली थी, कि अब तो कीमत का अंदाज़ा लगाना भी बंद हो गया था, क्योंकि मेनू से बाहर की चीज़ें आ रही थी, वो भी ऐसी ऐसी जिनका मैं अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता था कितना बिल बनने वाला है। I knew too a little later for my guest going on with her conversation absent mindedly took one. मैंने थोड़ी मतलब देर के लिए सोचा, लेकिन मेरी गेस्ट ने तो बातें करते करते बिना ध्यान दिए ही अब्सेंट माइंडली मतलब बिना ध्यान दिए ही, बातों में ध्यान है मैडम का, और फिर भी उसमें से एक उठा लिया पीच। मतलब उसने ये ये भी दिखाया कि मेरे को तो पता भी नहीं मैंने खा लिया, इसमें से उठा लिया। मतलब बातें करते करते भी मैडम का खाने में ध्यान था और वही महँगी चीज़ें। अब जवाब क्या आ रहा है? You see you have filled your stomach with a lot of meat. हाँ मुझे पता है कि अपना, अपने इतना सारा मीट खा के अपना पेट बुरी तरह भर लिया है। My one miserable little chop.
और मतलब मैं मैं, मैंने बोला कि तुम्हें पता है कि मेरा मेरा तो सॉरी उसने बोला कि तुम्हारा तो पेट पहले से भरा हुआ है कि तुमने इतना मीट खा लिया। आ, तुमने जो है छोटा आ, मतलब ऐसे ही मटन चॉप खा लिया है। And you can't eat any more और तुम ज़्यादा नहीं खा पाओगे। But I have just had a snack और मैंने तो सिर्फ स्नैक ही खाए हैं। And I shall enjoy peach तो मैं तो पीच इंजॉय करूँगी। मतलब वो मेरे मेरे को ही सुना रही है आगे इतना सारा खाने के बाद भी, और मैंने तो सिर्फ एक ही चीज़ खाई थी। उसके बाद भी मेरे को कह रही है आपने तो इतना सारा खा लिया, आप तो नहीं खा पाओगे, और मैं तो खा लूँगी, मेरे मैंने तो कुछ भी नहीं खाया, मैंने तो स्नैक्स ही खाए हैं। The bill came and when I paid it I found that I had paid only enough for a quite inadequate tip. Bill आया तो मैंने पे कर दिया और मुझे पता लगा कि वो सफिशिएंट था, जितनी बस मेरी मेरी जेब में जितनी पेमेंट थी उसमें बिल तो पेमेंट हो गई थी, लेकिन टिप जो वेटर को बाद में दी जाती है उसके लिए पैसे बिल्कुल नहीं बचे थे, ना के बराबर पैसे बचे थे, इनएडिक्वेट पेमेंट बची थी उसमें टिप देने के लिए। Her eyes rested for an instant on the three francs I left for the waiter. उसकी आँखें उस टिप पे टिक गई जो मैंने वेटर के लिए बाद में पेमेंट छोड़ी थी, क्योंकि मेरे पास बचे इतने थे, तीन फ्रैंक्स बचे लास्ट में, जो सिर्फ वो मैंने छोड़ दिए कि वेटर को दिए जाएँ। उसकी नज़र उस थ्री फ्रैंक्स के ऊपर ऊपर ही थी कि इसने देखो कितने कम पेमेंट छोड़ी है उसके लिए। मैं मन में सोचने लगा। And I knew that she thought me mean, और मुझे लगा कि वो मेरे को मीन समझ रही है, स्वार्थी समझ रही है कि देखो बिल बिल की पेमेंट की है, वेटर के लिए कुछ भी नहीं छोड़ा। But when I walked out of the restaurant, लेकिन जैसे मैं रेस्टोरेंट से बाहर निकला, I had the whole month, मेरे सामने सारा महीना पड़ा था, and not a penny in my pocket, और मेरी जेब में एक भी पेनी नहीं बची थी अपना पूरा महीना अपना खर्चा निकालने के लिए। अब देखो मुश्किल से जान बची थी, पूरी पेमेंट निकाल आया था वहाँ पे। अभी वो जाते जाते क्या करी है, फॉलो माई एग्जाम्पल, मेरे एग्जाम्पल को फॉलो करो। She said as we shook hands, जैसे हमने जाते जाते एक दूसरे की तरफ हाथ हिलाया, तब भी जाते जाते वो मेरे को सुना गई दो बातें कि मेरा एग्जाम्पल फॉलो करो। And never eat more than one thing for luncheon, और लंच में एक से ज़्यादा चीज़ें मत खाना कभी भी। अब देखो मेरे को सुना के चली गई, अब इतना सारा खाने के बाद भी। I will do better than that, और मैंने भी उसके आगे बात पे बात पे बात सुना दी आगे। क्या कहा मैंने कि मैं तो इससे भी ज़्यादा करने वाला हूँ। आई रिटोर्टेड, मैंने जवाब दिया। I will eat nothing for dinner tonight, मैं तो आज रात को डिनर भी नहीं करने वाला हूँ। मतलब मेरा तो, मैं तो सच्ची कह रहा था कि मेरे पास तो पैसे ही नहीं बचे थे, लंच कहाँ से करूँ, डिनर कहाँ से करूँ। तो मैंने तो उसकी बातों को बढ़ा के कह दिया कि मैं तो आज रात को डिनर भी नहीं करने वाला हूँ, तो मैं तो इससे भी ज़्यादा करने वाला हूँ। ह्यूमरिस्ट, वो तो उसने लगा मैं मतलब मजाक कर रहा हूँ, तो मेरे को बोल रही है आप तो मजाकिया ह्यूमरिस्ट हो। She cried gaily, gaily means यहाँ पे एक अदाकारी सी दिखा के, एक मतलब जैसे एक मतलब लड़कियों वाली एक अदा सी दिखा के वो ऐसे चला के बोली आप तो बड़े ह्यूमरिस्ट हो, मजाकिया हो। जंपिंग इनटू ए कैब, और जल्दी जल्दी कैब में बैठ गई। You are quite a humorist, आप तो बहुत ही ज़्यादा ह्यूमरिस्ट हो, मजाकिया हो, कॉमेडियन हो।
But I have had my revenge at last, लेकिन अब मेरे को जाके सुकून मिला है, अब मेरा बदला पूरा हुआ है, रिवेंज पूरा हुआ है आखिर में। Today she weighs twenty one stone, आज उसका वेट जो है इतना ज़्यादा हो गया है, इतना ज़्यादा हैवी हो गया है, ट्वेंटी वन स्टोन, यानी कि स्टोन का मीन्स यहाँ पे ये जैसे आप देख सकते हैं नीचे दिया हुआ है, stone means a unit of weight, one stone is equal to approximately six point thirty five K G, three five K G, तो यानी कि साढ़े छः के जी के आसपास एक स्टोन का मतलब है। तो ट्वेंटी वन स्टोन का मतलब आप यहाँ पे लगा सकते हो कितना वेट इसका। वैसे भी देखने में पिक्चर में आपको दिख रही है कितनी हैवी है ये, और पहले देखिए ये कैसी होती थी, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से जो है अब उसको इसी बात में तसल्ली है, यहाँ पे खुशी है कि कम से कम मेरा जो अ, अंदर का जो मेरी तड़प थी उस टाइम, जो मैंने पूरा महीना बिना पैसे के बिताया था, उसका रिज़ल्ट अब इस लेडी को ऐसे मिला है, कितनी हैवी हो गई है ये। तो इस तरीके से वो अपना, अपने आप को एश्योर करता है, अपने आप को आ, मतलब शांत करता है कि चलो वो दिन गया जो गया कोई बात नहीं। अब यहाँ पे देख के वो स्माइल कर रहा है इसको कि कैसे ये इसका वेट बढ़ गया है, तो इसको कह सकता है कि मेरे यहाँ पे, आ, यहाँ पे रिवेंज मेरा वो पूरा हो चुका है। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद है आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी और आपको अच्छी भी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेसन के लिए नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।